नमस्कार स्वागत है आपका हमारी चैनल नेक्स्ट नाइन इस्प्रिच्वल में रोजाना की तरह दर्श को आज हम फिर्श से हाजिर हैं आपके सामने जानकरी के लिए आपको बता दें कि आज की दिन हम आपको बताने जा रहे हैं उन चीजों के बारे में जो आपको भूल कर भी कभी भी शिबलिंग पर नहीं चड़ानी चाहिए दरसल आपको बता रहे हैं कि सामवार की दिन भगवान शिप का पूजन करना हिंदू धर्म में बहुत ही महत्वपूर माना जाता है वहीं ऐसा भी माना जाता है कि इस दिन भगवान भुलेनात की पूजा करने से प्यक्ति की सफी परिशानिया दूर भी हो जाती हैं वहीं लोग अपनी मनोकामना को पूरी करने के लिए भगवान शिंकर की पूजा करते हैं रस्तातर ब्रत भी रखते हैं लेकिन अगर बात की जाए पूजा अर्चना के भारे में तो आपको कई चीज़ों का विश्यस ध्यान रखना चाहिए। दरसल आपको बता रहें कि भगवान शिव एक मात्र ऐसी देव हैं जो बहुत जल्दी प्रसन्न हो जाते हैं। लेकिन अगर इनकी पूजा अर्चना में किसी प्रकार की भूल हो जाती है तो भगवान रुष्ट भी जल्दी हो जाते हैं। इसलिए बहुत जरूरी है कि आप पूजा करते समय कुछ साफधान या जरूर बढ़ते हैं। तो आई आपको बताते हैं कि आखरतार कौन सी चीजे हैं जो आपको शिवलिंग पर नहीं चड़ानी चाहिए। मान्यताओं के अनुसार कहा जाता है कि शिवजी को सफेध रंग के फूल पसंद हैं। पर वहीं केत्की का फूल सफेध होने के बावजूद शिवजी की पूझा में उप्योग नहीं किया जाता है। इसके अलावा भगवान शिवजी की पूझा में तोल्षी का प्रियोग भी वरजित माना गया है। अब बात करते हैं यहाँ पर शिप की पूजा में तिल के प्रयोग के बारे में भूल कर भी आपको तिल का प्रयोग नहीं करना चाहिए माननेताओं के नुसार कहा जाता है कि तिल भगवान विश्नु के मेल से उत्पन हुआ था वहीं ऐसे में तिल भगवान विश्णी को अर्पित किया जाता है पर शिप को नहीं चड़ाया जाता है जानतरी के लिए आपको बता रहें कि भगवान शिप की पूजा में शंक से जल अर्पित करने का विधान भी नहीं है और इसलिए आपको ऐसा करने से बचना चाहिए तो दर्श को ये थी वो तमाम चीज़ें जिनका आपको विशेज ध्यान रखना चाहिए पबूल कर भी आपको शिवले पर ये चीज़ें नहीं चड़ानी चाहिए साथी साथ आपको बता दें कि शिवजी की पूजा में अगर आप चावल चड़ाते हैं तो वहीं आपको विशेज ध्यान रखना है कि चावल खंडित यानि की तूपे हुए नहीं होने चाहिए पुम-कुम उपत्ति के पुद्धीक माने गए हैं वहीं शिवजी की पूजा में ऐसा नहीं होना चाहिए यदि आप शिवजी की पूजा में नारियर चड़ा रहे हैं तो बहुत ही अच्छा होता है लेकि नारियर का पानी नहीं चड़ाना चाहिए तो दश्को ये थी वो तमाम चीज़ें जिन्धा आप बहुत अच्छे से ध्यान रखना है और कभी भी भूलकर शिवलिंग पर ये चीज़ें नहीं चड़ानी चाहिए हमारी स्थास रिपोर्ट में अतना है तक तक के लिए आप देखते रहे हैं नेक्स्ट नाइन स्पूर्ट गर्ट